राज्वीती से जुड़ी हर ख़बर चाहिए तो सब्सक्राइब करें और साथ ही वेल आइकन को प्रेस करें लेटिस न्यूस सबसे पहले पाने के लिए संसत के कारिवाही में आज जमु कश्मीर का मुद्दा गरमाया हुआ है ग्रह मंत्रिय मिशा ने जमु कश्मीर से धारा 370 के प्रावधान हटाने सम्मंदी प्रस्ताव को सदन में पेश कर दिया है विपक्षिस मामले पर जोरदार हंगामा कर रहा है इस मुद्दे पर ग्रह मंत्रिय मिशा ने दोनों सदन में बयान दे दिया है बतादी कि कश्मीर में लगातार बदलते हालात के बीच राजी की पूर मुख्यमंत्री और पीडीपी प्रमुक महभूब मुफ्ती और एंसी नेता उमर अब्दुला को श्री नगर में नजर बंद किया गया है इसी दोरान अमिशा ने तीन बड़े फैसलों पर अपनी महर लगाई है पहला फैसला अनुछे 370 हटेगा राजसबा में ग्रह मंत्री अमिशा ने कहा कि पहले मुझे बिल पेश करने दीजिये फिर चर्चा के बाद विपक्ष वोटिंग चाहे तो वो भी कराई जा सकती है उन्होंने कहा कि भरोसा है कि सदन सहमती से इस बिल को पारित कर देगा शा ने कहा कि कश्मीर के हालात पर भी बयान देने के लिए तैयार हूँ अमिशा ने सदन में अनुचे 370 हटाने का संकल सदन में पेश किया है इस पर सदन में हंगामा शुरू हो गया है अमिशा ने जमुकश्मीर पुनलगठन विध्यक और जमुकश्मीर आरक्षं दूसरा संशोधन बिल भी पेश कर दिया है सदन में इस बयान के बाद जोरदार हंगाम हो रहा है दूसरा फैसला जमू कश्मीर से लद्दाक अलग नए प्रावधान जिसमें जमू कश्मीर पुनर घटन का प्रस्ताव शामल है उसके तहट जमू कश्मीर अब केंदर शासित प्रदेश होगा और लद्दाक को जमू कश्मीर से अलग कर दिया गया है और उसे भी केंदर शासित प्रदेश का दरजाद दिया गया है अमिशा ने कहा कि 38 बार सदन में ऐसे प्रावधान लाए गये है और इस सदन में उसे पेश किया गया है तीसरा फैसला जमो कश्मीर केंदर शासित प्रदेश नरेंदर मोधी सरकार ने जमो कश्मीर के पुनलगटन विदाय को पेश किया है इसके तहए जमो कश्मीर से लधाक को अलग कर दिया गया है लदाग को बिना विधान सबा केंदर शासित प्रदेश का दरजा दिया गया है। अमिशाक के और से जारी बयान में कहा गया है कि लदाग के लोगों की लंबे समय से मांग रही है कि लदाग को केंदर शासित राज्य का दरजा दिया जाए। ताकि यहां रहने वाले लोग अपने लक्षियों को हासिल कर सके रिपोर्ट के मताबिक जम्मो कश्मीर को अलग से केंदर शासित प्रदेश का दर्जा दिया गया है जम्मो कश्मीर राज में विधान सबा होगी तो दोस्तो यह थी अब तक की अपडेट्स आगे की जानकारी जानने के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और अगर आपको इन्यूस पसंदारी तो लाइक और शियर करें साथ ही अपने विउस हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं